Hello everyone, welcome back to my channel. हमने फर्स्ट पार्ट में Living World पढ़ा था, टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज क्या होती है वहाँ तक पढ़ा था, टेक्सॉन क्या होता है वहाँ तक पढ़ा था। उसके आगे पढ़ेंगे कि टेक्सॉन एक कैटेगरी है जिसमें हम लोगों ने और स्पेसीज को, ऑर्गेनिजम्स को डिवाइड किया था। तो टेक्सॉन हम कैटेगरी को बोलते हैं और जो बहुत सारे कैटेगरीज एक साथ आ जाते हैं उसको टेक्सोनॉमिकल हायरार्की कहते हैं, ठीक है, टेक्सोनॉमिकल हायरार्की कहते हैं। सो, जो बहुत सारे टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज होते हैं और हर एक रैंक जो रिप्रेजेंट करता है उसको टेक्सॉन बोल रहे हैं, ठीक है। तो आगे हम देखेंगे कि कौन-कौन से कैटेगरीज होते हैं, ठीक है। इसके आगे इतना लिखा है कि कौन-कौन से दूसरे कैटेगरीज होते हैं टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज। स्टार्टिंग जो बेसिक है कैटेगरी सबसे पहले वो है species, okay, it is the basic group of individual organisms with fundamental similarities as similarities group of organisms जो सिमिलैरिटीज दिखाते हैं वो स्पेसीज बनाते हैं। फॉर एग्जांपल हमने देखा था पार्ट वन में एग्जांपल मैंगीफेरा इंडिका, जिसमें मैंगीफेरा जीनस है और इंडिका स्पेसीज है। वैसे ही सोलानम ट्यूबरेजम, जिसको जो पोटैटो का साइंटिफिक नेम है उसमें सोलानम जीनस है और ट्यूबरेजम स्पेसीज है। पैंथेरा लियो में लियो स्पेसीज है। सो हम यहाँ पैंथेरा लियो लायन को कहते हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ क्या हो गए, स्पेसीज हो गए। होमो सेपियंस जो ह्यूमन बींग्स को कहते हैं, वहाँ पे सेपियंस जो है वो स्पेसीज है, ठीक है। तो अभी क्लियर हो गया है कि स्पेसीज क्या होते हैं, बेसिक यूनिट होते हैं ये क्लासिफिकेशन के। अब पैंथेरा जो जीनस था पैंथेरा लियो बना था, तो वैसे ही पैंथेरा टिग्रिस भी आता है, ठीक है। और सोलानम ट्यूबेरोजम था फॉर पोटैटो, सोलानम नाइग्रम भी आता है और सोलानम मेलोगेना भी आता है, ठीक है। तो ये मेलोगेना, नाइग्रम, ये सब कुछ क्या है, स्पेसीज हो गए। नेक्स्ट आ जाओ जीनस पे। जीनस उससे हायर लेवल का है, बहुत ज़्यादा स्पेसीज, रिलेटेड स्पेसीज के ग्रुप मिलकर एक जीनस बनाते हैं। फॉर एग्जांपल हमने ऊपर देखा था सोलानम जीनस है, पैंथेरा देखा था, पैंथेरा जीनस है, पैंथेरा लियो आता है, पैंथेरा पैराडस आता है, पैंथेरा टिग्रिस आता है। Tigris for tiger, pardus for leopard and lion for leo, ठीक है। तो यहाँ पे पैंथेरा जीनस हो गया।
अब यहाँ पे कैट का जो जीनस है, कैट वाले, कैट जो जीनस में आता है उसको बोलते हैं फेलिस, और डॉग जो जीनस में आता है उसको बोलते हैं कैनिस, ठीक है। फिर स्पेसीज, जीनस और जीनस के बाद आ रहा है family. Group of genus, group of related genus, related genera, उससे मिलके फैमिली बनता है। फैमिली के एग्जाम्पल्स क्या है, देखो जेनस, हमारे पास जेनस था सोलानम, पेट्यूना जेनस है, दतूरा जीनस है, ये तीनों फैमिली सोलानेसी में आते हैं। इजी है याद रखने का, सोलानम की फैमिली सोलानेसी, ठीक है। वैसे ही जीनस जो पैंथेरा था ऊपर हमने देखे, अब वो किसका, कौन से स्पेसीज आ रहे थे उसके अंदर, टाइगर आया था, लॉयन आया था, लेपर्ड आया था, ये। और जो हमने देखे थे कि फेलिस भी एक जीनस है कैट का, तो जीनस पैंथेरा और जीनस फेलिस दोनों मिलके एक ही फैमिली में आते हैं, फेलिडे। फेलिस की फैमिली फेलिडे, फेलिस जीनस है, जीनस पैंथेरा भी है, पैंथेरा और फेलिस दोनों भी फेलिडे में आ रहे हैं, ठीक है। और जो डॉग की फैमिली है वो उसको बोलते हैं कैनिडे, क्योंकि डॉग को क्या बोल रहे थे, कैनिस बोल रहे थे, ठीक है। डॉग को कैनिस बोल रहे थे, इसलिए डॉग की फैमिली को कैनिडे, और कैट को फेलिस, इसलिए कैट की फैमिली को फेलिडे। नेक्स्ट आ जाओ फैमिली के बाद, फैमिली के बाद आता है ऑर्डर। वैसे ही same group of related families comprises the order. ये क्या है, इसमें क्या आता है, कौन कौन से मेन ऑर्डर्स गिवन है। देखो सोलानेसी क्या थी, फैमिली थी सोलानम जेनेरा की। यहाँ पे और एक है कॉन्वल्वुलेसी, ये भी फैमिली है। ये दोनों फैमिली एक ऑर्डर में आते हैं, वो ऑर्डर है पॉली पॉलीमोनियल्स, ठीक है। कौन सी, कॉन्वल्वुलेसी और सोलानेसी दोनों भी एक ऑर्डर में आ रहे हैं। कौन सा ऑर्डर है वो, पॉली पॉलीमोनियल्स, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे ये पता था कि कैट की फैमिली को कैनिडी बोल रहे हैं, डॉग की फैमिली को फेलिडी बोल रहे हैं, ये दोनों भी एक ऑर्डर में आ जा रहे हैं फिर कार्निवोरा, ठीक है। ऑर्डर के बाद आ रहा है क्लास। अब बहुत सारे ऑर्डर मिला के क्लास बनाते हैं, और जो ऑर्डर प्रिमेटा है, जिसमें प्रिमेटा में मंकी, गोरिल्ला और गिबन आ जाता है, वो सा सब मिलके ये मैमेलिया में आते हैं। कौन सा ऑर्डर प्रिमेटा, जिसमें मंकी, गोरिल्ला और गिबन आ रहा था, वो मैमेलिया ऑर्डर में, वो ऑर्डर प्रिमेटा था, वो मैमेलिया क्लास में आ गए। वैसे ही ऑर्डर कार्निवोरा था, किसका था, ये ऊपर जो हमने देखे ये वाला ऑर्डर फेलिडे और कैनेडे का, ये भी क्लास किसमें आ गए, कौन से क्लास में, मैमेलिया वाले क्लास में, ठीक है। तो ऑर्डर प्रिमेटा जिसमें गोरिल्ला, गिबॉन और मंकी आ रहे थे, और ऑर्डर मैमेल और ऑर्डर कॉर्निवोरा जिसमें कैट, डॉग, टाइगर आ रहे थे, दोनों भी ऑर्डर मैमेलिया क्लास में आ गए, ठीक है, मतलब मैमल्स, मैमेलिया मैमल्स। इसके बाद आता है फाइलम। फाइलम एनिमल्स के लिए बोलते हैं, इसको डिवीजन भी बोलते हैं, डिवीजन प्लांट्स में होता है, ठीक है। लाइक देखो animals like fishes, amphibians, reptile, birds along with mammals, ये सब मिलके क्या बना रहे हैं? फाइलम। ये फिशेस, एम्फीबियन, रेप्टाइल, बर्ड्स, ये सब कुछ क्लासेस है और क्लास मिलके क्या बनाएँगे? Phylum. Phylum for example notochord, chordate phylum होता है। कॉर्डेट फाइलम मतलब जिसमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, डोर्सल होलोन्यूरल सिस्टम प्रेजेंट है, वो फाइलम को कौन सा फाइलम बोलते हैं? नोटोकॉर्ड, ओके। और प्लांट्स में क्या होता है? प्लांट्स में फाइलम नहीं बोल के उसको डिवीजन बोलते हैं, ठीक है। और लास्ट जो सबसे मेन, सबसे बड़ा है वो है सभी एनिमल्स जिसमें आते हैं और सभी प्लांट्स, जो सबसे बड़ा है किंगडम, सभी एनिमल्स में एनिम, किंगडम एनिमलिया हो जाता है और सभी प्लांट्स में किंगडम प्लांटी, ठीक है, किंगडम एनिमलिया और किंगडम प्लांटी, क्लियर है। अब इस ऑर्डर को याद कैसे रखेंगे? स्पेसीज बेसिक यूनिट है और किंगडम हायर यूनिट है। इसको याद रखने की एक ट्रिक है, ऐसे याद रखो आप, keep plates clean otherwise family get sick. Keep plate clean otherwise family get sick. Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, ऐसे याद रख लो। Keep plates clean otherwise family get sick. यहाँ पे डी भी डाल दो फॉर प्लांट्स, ठीक है। इसके आगे क्या है, एक यहाँ पर लाइन है, देखो, सॉरी, यहाँ पे लाइन क्या है, the, the number of common characteristic goes on, common characteristic के नंबर जो है डिक्रीज होते जाते हैं जैसे ही ऊपर जाते हैं तो, ठीक है। जैसे ही हम लोग स्पेसीज में, स्पेसीज में रहते थे तब कॉमन कैरेक्टरिस्टिक ज़्यादा थे, लेकिन जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं कैरेक्टरिस्टिक कॉमन जो है वो कम होते जा रहे हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लाइन है, देखो, lower the taxa more are the characteristic. जितना कम छोटा टैक्सा रहेगा, जितना बेसिक टैक्सा या जितना बेसिक ग्रुप रहेगा, उतना ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक सेम रहेंगे। अब ये एक कुछ कॉमन साइंटिफिक नेम्स गिवन है, ऑर्गेनिज्म के कॉमन कैटेगरीज गिवन है, वो याद करने हैं। देखो ये कैसे याद करेंगे, मैन सबको पता है इसका नेम क्या है, होमोसेपियंस। जीनस ऑब्वियसली पहला वाला वर्ड होमो आएगा, स्पेसीज सेपियंस आएगा। फैमिली नाम से याद रखो होमिनिडी। ऑर्डर प्रिमेटा में आता है और क्लास मैमेलिया में आता है, फाइलम कॉर्डेट, ये ईजीएस्ट है। और किंगडम कौन सा आएगा, ऑब्वियसली एनिमल किंगडम आएगा, ठीक है। Then house fly Musca domestica, genus obviously पहला वर्ड जीनस है, डोमेस्टिका जो है वो स्पेसीज है, फैमिली म्यूसे म्यूसिडी, ऑर्डर डिप्टेरा, क्लास इंसेक्टा, ये इंसेक्ट है इसलिए क्लास इंसेक्टा, ये मैमल है इसलिए क्लास मैमेलिया। और फाइलम तो याद रहेगा, इंसेक्ट मोस्टली आर्थ्रोपोड्स में आते हैं, ठीक है। मैंगो ये इतनी बार एग्जाम्पल में पढ़ा है, Mangifera indica, genus Mangifera, family ये बहुत ईजी एनाकार्डियसी फैमिली में आता है, ऑर्डर सैपेंडल्स, डाइकॉट है ये इसलिए क्लास डाइकॉट, डाइकॉट मतलब दो कॉटिलिडॉन है और एंजियोस्पर्म है। व्हीट प्लांट है, ट्रिटिशियम एस्टिवियम, ट्रिटिशियम जीनस आएगा, फैमिली पोएसी, ऑर्डर पोल्स, ये ए सी ई ए ई ये एंडिंग में आ रहा है, मतलब ये फैमिली रिप्रेजेंट कर रहा है, जैसे पोएसी, एनाकार्डियसी। अब ऑर्डर इसका पोल्स है, ये मोनोकॉट है, एक कॉटिलिडॉन है और एंजियोस्पर्म है, ठीक है। ये याद इजी रहेगा। Man, Homo sapiens, house fly Musa domestica, Mangifera indica, Tritium aestivum. House fly का थोड़ा हार्ड होगा, व्हीट का थोड़ा हार्ड होगा, मैन का और मैंगो का तो याद ही होता है, तो इन दोनों को अच्छे से याद कर दो। पहला ये याद हो तो जीनस तो याद ही हो जाएगा। फैमिली भी ऑलमोस्ट रिलेटेड है मैन की हाउस फ्लाई के, देखो होमिनिडी और म्यूसिडिडी। मैंगो का नॉर्मली याद होता है एनाकार्डियसी, और व्हीट का कैसे याद रखना है Poaceae. Then Primata, Diptera, Sapindales, Poales याद रखना है। क्लास मैन का मैमेलिया, हाउस फ्लाई का इंसेक्टा, मैंगो डाइकॉट होता है, मतलब उसके सीड को कट करे तो दो कॉट में कट होगा, लेकिन व्हीट मोनोकॉटिलेडॉन। और उनके फाइलम्स और भी फाइलम भी गिवन है कि कौन कौन से फाइलम और कौन से डिवीजन में आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो पार्ट है वह टेक्सोनॉमिकल एड्स, जो हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। थर्ड पार्ट रहेगा, लास्ट पार्ट रहेगा। So hope you guys like it और share it with your friends, subscribe. Thank you.